ये लूख सभा में कारे करने का उसर प्राफ हुआ आदरियान स्रीमती सुवित्रा महाजंजी का उत्रवदेश की दर्पी पर आखमन पर व्यम का है पैसे स्वाधत करता हुआ उनका महत्वपुन द्गोधन संस्कृति को ले करके और संस्कारों को ले करके अभी हम सबने सुन है उनका यह महत्वपुन द्गोधन इस मिशन के लिए पाथ ही बन सकता है और इस दिस से भी मैं उनका समय निकालने और इस महत्वपुन कारिक्रम के लिए अपना श्रीवाद प्रतान करने के लिए से धन्यबाद देते वे अभी नदन करता हुआ है मित्रों आज एक बहुत महत्वपुन दिन्दी है और तालीस वर से पहले लोग तंत्र के गले को पूटने का प्रियास बाता हुआ है और आज हम सब और उसके ठीक इतर एक दूसरे मुद्दे को ले करके संस्कृती जैसे मुद्दे को लेकर के आज यहां पर रायट करके संस्कृती ब्योद्धाओं का सम्मान कर रहे हैं पर अनुमान कर गये कि अड़्तालीस वर से पहले अगर सच्छ मुच्छ विलोग सफ़ल हो गए होते तो क्या यह संभव होता है कि हम इसंस्क्रती ब्योद अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता लेकिन अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के भी कुछ नियम होंगे उसके भी कुछ बंधन होंगे उसकी लक्षिमण रिखाए होंगे जैसे ब्यक्ति की अतनी पैचान होती है उसमें अलग गुण होंगे या उसके नहीं कि सारे लोग एक परिवार में अगर चार भाई हैं तो चारों के अंदर एक समान गुण नहीं होते कोई किसी एक छेतर में पार्वगत होता है कोई दूस्य छेतर में पार्वगत होता है कोई समाज सिवा में जाना चाहता है कोई सरकारी सिवा में जाना चाहता है कोई अपनी व्यापार को आगे बढ़ाना चाहता है कोई किसी अन्हें छेतर में जाता है ऐसी समाज के अंदर भी आप लेक्ते होगे अलग-अलग वर्ग हैं अलग-अलग जातियां हैं अलग-अलग मर्थ और पासना भी दिया है और एक यहां मनुस्य के अंदर ही नहीं है जीव जनतों में भी है अलग-अलग प्रकार के जीव जनतों पाई जाते हैं और अगर यह मनुस्य के साथ साथ जीव जनतों के अंदर पाई जाते हैं तो प्रकृति इससे अच्छोती नहीं है दुनिया के अंदर जितने देश हैं उनकी भी अपनी क्रिसिस्ट पैचान है जैसे फ्रांस अपनी कला के लिए दिख्यात है उनका कुछ भी कर लो लेकिन उनकी कला के साथ छेड़ चाड़ मत करो भी चाना की मिरटेन परेटेम की अपनी पैचान है वह सब कुछ कर लो लेकिन उनके विए खेटों के साथ हैं कि अई पिस कि अवह सथा ह्याकि नेकस अधर भारत वी अपनी पैचान है और एड़ीन रात को यह यह लंब में समय तक व्रेटि सर्ड या मोगन आकरांताओं की हमलों को और बाद में लगभग 200 वर्सों तक बिटी सर की गुलाम गुलामी को जहिलने के लिए मज़कूर होना पड़ा यहां कि जद्धा तब तक सहती रही जद्धा कि उसकी संस्कृति पर सीधे हमला नहीं हो रहा था ठीज़र करिये अंग्रेजों के खिलाब पहला हमला और पहला स्वातंतर सवर्ट जिसे आंप्रस्वा वाथमस्वांटर्समर्ग करेदियों कब हुआ in 1857 में और वा क्यों हुआ क्यों कि काई की चर्वी और समर की चर्वी से बनें वे कार्टूस भार के शीनिवह को दे करके उनकी आस्ता के साथ उनकी संस्कृति के साथ सीधे सीधे हमला करने का प्रियास हुआ था और तब वे सभी से निक बढ़क उठेती और एक जूट होकर कि पुरे देश के अंतर एक नया अंदून खड़ावा तो जो भारत का पत्म स्वातितर समख की रूप में जिसे बीर सबर करने मालीता दीती है कि राज़ में जाने जाता है यानि भारत अपनी के साथ अपनी संस्कृति के साथ भरत स्कृति के साथिवार्व की पैचान है सांस्कृति यानि पीज का पनप जाना एक ग्रेक्स बन जाना फर फुल करके लोग कल्याण के माध्यम से किसी को छाया देना किसी को फल देना और बात में फिर अपनी मारती लकड़ियों से लोग कल्याण का माध्य पसस्त कर देना एक एक अवय उप्योगी है पेड़ है तो चाया दे रहा है फूड आए तो सरवत्र खुस्वूखे ना रहे है फल आए तो सब को फल की मिठास दे रहा है और अगर सूप है तो इमारती लकड़ियों से ऩे लोग कल्याण का मारत पसस्त कर आएं संस्कृति है लेकिन बीच का सड़ जाना गल जाना पर उसकी विक्रिति है उसको नश्ट कर देना चाहता है और यह सांस्क्रतिक हम्दा सबसे खतरना हम्दा होता है कि याद करिए मुगल इस देश में तब तक आराम से सासन करते रहें जब तक उन्होंने मंदिरों पर हमले नहीं किये जब मंदिरों पर हमले हुए तो उनके पतन भी आते बित